Techniblogic.com.
Hi, welcome back to Techniblogic Hindi. आज की सबसे पहली न्यूज़ है Discord के बारे में। Discord ने ऑलमोस्ट 2000 से ज़्यादा अपने servers को बैन कर दिया है। ये जो बैन हुआ है 2020 के सेकेंड हाफ में हुआ है। फर्स्ट हाफ के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा और बैन किया गया 2020 के एंड में, यानी कि जो सेकेंड हाफ था। ऑलमोस्ट 30,000 accounts भी डिलीट कर दिए गए हैं इसी के चलते। डिलीट करने का मेन रीज़न ये है कि उनको काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट कंटेंट या फिर काफ़ी एक्सट्रीम जो कंटेंट होता है वो देखने को मिला था उन accounts और उन servers के क्रॉस। Yahoo Answer जो आपका पेज है वो आपका 4th मई को बंद हो जाएगा। 2005 में ये शुरू हुआ था, काफ़ी अच्छा चला था, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स शुरुआत में मिला, लेकिन धीरे धीरे साल बाय साल इसके आंसर्स की क्वालिटी ख़राब होती गई। ट्रोल कर रहे हैं लोग, ये सब चीज़ें हो रही हैं उस पर। क्वालिटी अब वो पहले जैसी नहीं रही, जिसके चलते अब उनकी जो कंपनी है उन्होंने डिसाइड किया है कि इस पेज को हटा दिया जाएगा। गूगल ने navigation, parking और इस तरह की जो भी ऑटो इंडस्ट्री रिलेटेड ऐप्स हैं, third-party apps हैं, उनको अलाउ किया है अपने Google Play स्टोर पर आने के लिए। Realme 8 आपका अभी जल्द ही india में लॉन्च हुआ था। इसका पहला अपडेट आ चुका है जिसमें बताया जा रहा है कि आपका जो कैमरा है उसको ऑप्टिमाइज़ किया जा रहा है। इसके अलावा जो आपका टच रिस्पॉन्स है उस पर भी इंप्रूवमेंट देखने के चांसेस हैं। Airtel एंड Apollo ने मिलकर एक पार्टनरशिप की है जिसके चलते अगर आपके पास Airtel गोल्ड या फिर Airtel प्लैटिनम का सब्सक्रिप्शन है तो आपको Apollo सर्कल के जो मेंबरशिप है उसका पार्ट बन सकते हैं। सपोज आपके पास Airtel गोल्ड का सब्सक्रिप्शन है तो आपको 3 महीने का Apollo सर्कल की मेंबरशिप मिलेगी। अगर आपके पास Airtel प्लैटिनम है तो आपको Apollo सर्कल की 12 महीने की मेंबरशिप साथ में मिल जाएगी। ये जो Apollo सर्कल की मेंबरशिप है इसमें कई तरह के बेनिफिट्स हैं, जैसे कि आपको घर पे मेडिसिन मिल जाएगी, कुछ उसमें डिस्काउंट मिल जाएगा मेडिसिन में। इसके अलावा आप ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं वैरायटी ऑफ डॉक्टर से। इस तरह के कई और बेनिफिट्स हैं। अब देखते हैं कि ये पार्टनरशिप कुछ अच्छे रिजल्ट लेके आ पाती है या फिर नहीं। अब दो न्यूज़ है आपकी ईयरफोन्स और हेडफोन्स के बारे में। हो सकता है मैं इसका मॉडल नंबर गलत प्रोनाउंस करूं, पर ट्राई करूंगा कि पूरी तरह सही रहे वो। सबसे पहले जो हेडफोन्स लॉन्च हुए हैं वो है Portronics Harmonics 230 wireless neckband. इसका नाम मैंने सही बोला, डेफिनेटली प्रोनाउंस किया क्योंकि 3 बार प्रैक्टिस किया ऑलरेडी। इसके स्पेक्स की अगर बात करें तो ये आपका I P X four water resistance है, स्प्लैश रेजिस्टेंस है एक तरह से। दूसरा इसमें बोला जा रहा है कि सिंगल चार्ज पे आप इसको 7 घंटे तक चला सकते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो 1999 है, लेकिन इंट्रोडक्टरी प्राइस इसका 999 रुपीज़ बताया जा रहा है। Nokia के दो प्रोडक्ट्स लॉन्च हुए हैं, एक है ब्लूटूथ हेडसेट, दूसरा है active noise cancelling T W S आपके ईयरफोन्स। जो Nokia का पहला आपका हेडसेट है उसका नाम है T2000, जो आपका एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन है उसका नाम है T3110। ये मॉडल नंबर्स हैं इसके, मैंने याद करके फिर से इसको बता दिया है। इसके स्पेक्स के बारे में अब देखते हैं और प्राइसिंग देखते हैं तो वो पता चलती है कि जो आपका T2000 है उसकी प्राइसिंग 1999 रुपीज़ है एंड जो इसकी बैटरी लाइफ है वो ऑलमोस्ट 14 आवर्स की क्लेम की जा रही है। इसके साथ ये भी बताया गया है कि अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करते हैं तो आपको 9 घंटे का प्लेबैक टाइम मिलेगा। जो आपका एक्टिव नॉइस कैंसिलिंग वाले टी डब्ल्यू एस ईयरबड्स हैं उसकी प्राइसिंग 3999 रुपीज़ सेट की गई है और इसकी बैटरी लाइफ बताई जा रही है 18 घंटे है विद केस। Byju ने Aakash education service tutorial chain को एक्वायर कर लिया है। ये डील क्लोज हुई है ऑलमोस्ट वन बिलियन डॉलर्स में। अभी आकाश इंडिपेंडेंटली ही काम करने वाला है, लेकिन देखते हैं आगे चलते हुए कि किस तरह से ये लोग इम्प्लीमेंट करते हैं अपने मर्जर या फिर एक पार्टनरशिप को। सैमसंग गैलेक्सी F02 और F12 launch हो गया है आपका india में मंडे को। F02 की बात करें तो इसकी स्टार्टिंग प्राइस है eight thousand nine hundred ninety nine rupees, तीन जी बी वेरियंट के लिए है, स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर यूज़ हुआ है। सैमसंग गैलेक्सी F12 की अगर बात करें तो उसमें आपकी स्टार्टिंग प्राइस है ten thousand nine hundred ninety nine rupees, चार जी बी वेरियंट के लिए जिसमें चार जी बी की रैम है। इसके अलावा जो उसमें प्रोसेसर यूज़ हुआ है वो है आपका एक्सिनोस 850। आज के टेक न्यूज़ में बस इतनी ही बातें थी। अगर आपके पास कोई सजेशन हो या फिर फीडबैक हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Don't forget to subscribe to our channel and thank you for watching.
Techniblogic.com.